अलो गाईस तो कैसे हो आप सब लोग आई घंग किज़ों यह रहा है इसको यूच कर पाऊए इस तरह कर पाऊगे यह अपने आप में कितना घंडा करता है और केमिंग में जोए कितना यह ठंडा करेगा हमारे डिवाइस को सब को इस वीडियों बताएंगो उससे पहले दूस्त आप सभी से रिक्वेस्ट है किस वीडियो को जो लाइक पसंद आए तो लाइक शेर जरूर कर देना और हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं अब को दिखाता हूं कि जो बॉक्स के अंदर क्या-क्या हम लोग को देखने के लिए मिलता है तो यह रहा देख सकतो बॉक्स हम लोग को कुछ इस तरह मिल जाता है मैगनेटिक रेडियेटर लिखा हुआ मिल जाता है और पीछे में काफी सारे चाइन नीचे में देखो कि एक्स्टेंड वारेंटी आपको मिल जाता है यहां पे qr-e scan करोगे तो आपको जो है एक्स्टेंड वारेंटी भी इसका मिल जाता है मोवी लाइफ के तरफ से ठीक है मोवी लाइफ को देख सकते हो और चलिए बॉक्स को उपने कर पाएंगे अपने चलिए मैं इसको भी लागा कि आपको दिखाऊंगा कैसे तरह से इसको लगाते हैं और साथ में हम लोग को मिलता है एक देख सकते हो यहां पे मोवी लाइफ के तरफ से आने वाला मैगनेटी कूलर यहां पर देख सकते हो पीछे मीश्टी का लिखा अधा वार्म ठीक है कुछ इस तरह से मैगनेटिक रहता है तो दूसरे में चपक जाता है अब बात कर लेते हैं यहां पर देख सकते हो अच्छी क्वालिटी के आपको मिल जाते और लाइट वेट है जिसको आप अपने फोन में या फिर आइपेड उप्रेंड में यूज कर पाऊगे और टाइप सी वाले चाःजिंग पोड़्ट मिल जाते अब दिखा देता हूं को कि किस तरह से आपको लगा सकते हो दείकल में आप्राइढ फोन में किस तरह से लगता सि में यहां पर किलिप दिया रहता है तो किलिप को आपका अपको लगाना रहता है कुछ इस तरह से क्क्त एंडराइड पोर्ण में मैंने लगा दिया है और इसको जो लगाना काफी एजी है तो आप आप सक्केश्य में या तो इसके यूझ वाले हु थोड़ा से इसको मैं कहांगा ह्लका है क्योंकि आइपेड में लगांए हो तो आइपेड नगाए जो है ऊए जाना एक दूसरे तो कुछ आप अपने तीनोही फोन में चपका सकते आंडराइड में हो आइपेड में हो या फिर आइफोन आपके पास तीनों ही जोगा पर आप इसको यूज कर पाओगे चपक तो यहां पर 14 तक आ चुका है और मैं कट कर दिखाऊंगे अब करको करी काफी ज्यादा लमबा हो जाएक डीक हाओ यह दो मिनटे एक मिनट्स व्मेर्व सो चुका है और भीजिए तो यह विजदी में तक यह जा चुका है 12 sce niche 11 12 रहा और 12 degree भी काफी अच्छे आपको ठंडा करते आ हैं यह temperature display नहीं बताता इसका temperature display की कितना है और मेरे ऐसे मैं चोने के बाद मुझे काफी ठंडा if में उसी ठंडा हो ठीक है तो यहाँ पर चुने के बास לפ मूइल में नहीं नहीं हुगा read अब नुमन रहा दूंहुत को यहां जई चैन्द करते हो और या फिर आप्रेंडिंग करते हो जिसे video आपका फोन ज़ादा गरम हो जाता है तभी आप जो एक जादा यह फाइदा करेगा तो इसके पानियो नहीं आते रहते हैं तो जो यह साध आपके पानियों में अगर वाटरफूरूप नहीं होगा तो जो आपको पानिये जा सकता है बर ठीक है कोई बात नहीं मोश्चर वैसे आपको फोन के अंदर नहीं जाएगा ठीक है एक दम फोन उनके अंदर नहीं आएगा तो चलिए जो हम लोग यहां पर आंड्राइड में लगा के जो एंड्राइड में गेमिंग करते हैं देखते हैं कि कितना जो हमारे फोन को ठंड करता है हमारे android phone को ठीक है तो यहां पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का किलिप लगा के आप अपने फोन में लगा सकते android में ठीक है तो चलिए आपको तीनों ही में आपको चेक करके दिखाऊंगा आइपेड में और प्लस फोन में दोनों में कर चुका हूं इस अपने android phone में ठीक है तो android phone में आपको दिखा देता हूं कितना cooling किया है तो यहां पर देख सकते हो temperature display जो दिखा रहा है वह 14 डिग्री है साइध आपको के अगर आपको पता होगा कि मैं एक iPad प्लेयर हो तो ठीक है तो आइपेड में गेमिंग करते हैं और इसको लगा के च्ट्रीमिंग करेंगे 5-6 गंटा इस्ट्रीमिंग करेंगे देखते हैं कि हमारे आइपेड को ठंडा कर पाता है या नहीं कर पाता है क्योंकि अपने गेमिंग चैनल पर लाइब स्ट्रीमिंग करते हैं 5-6 गंटा उसके बाद देखते हैं कि कितना हमारे आपने आइपेड को ठंडा कर पाता है या नहीं कर पाता है कितना परफोमेंस देता है विसे तो मैं है आइपेड काफी ज्यादा गरम हो जाता है और यहां पर यूज कर रहा हूँ ऐपेड मीनी 5 आज की mi5 में जुए काफी ज्यादा गरम होगा जिनको पता होगा कि ipad 속 5 बहुत ज्यादा गरम होता है बिदाऐट अगर तो आपको पता चल जाएगा ठीक है तो और इसे मैंने आपको गेमिंग चैनल का लिंक भी दे दूँगा तो आप जाके वहां पर देख सकते हो कि मैंने 5-6 गंटे जो इसको लगा के यूज किया हूं ठीक है तो और आपको बता दू कि जो आइपेड में मैंने जब लगाया त अब बात कर लेती इसकी प्राइज की तो इसकी प्राइज जो है अपको देखने के लिए मिल जाता है 15-160 पे आपको ले जरूर करें और वीडियो कैसा लागे कॉमेंट करके जरूर बताना और कोई-बी ऐसा जो है मोबाइल का गेमिंग कूलर या फी किसी चीज का रीवीव देखना चाहते हो तो कोमेंट करके जरूर बताना ठीक है तो बस मिलते हैं निक्स वीडियो में कुछ और भी गेजर्स अन्बॉक्शन रिव्यू के साथ तब तक के लिए बाई-बाई टाटा गाइस लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना बुलना अगर न्यू अब हमारे चनल पर ने हो तो जोए सस्क्राइ जरूर कर लेना ठीक है तो चलिए मिलते हैं निक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई-बाई टाटा गाइस